हेलो स्टुडेंट्स मैं हूँ आपका एजुगेटर कमलाक्ष जा 17th of August 2020 का Current Affairs का ये lecture आप लोग देख रहे हैं इस lecture में हम लोग various sources से news को cover करते हैं जैसे कि The Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो newspapers होते हैं उनकी news को cover किया जाता है, PIB की reports को discuss करते हैं राज इस अबर डेलिविजन में जो भी important news discussion debates आती हैं उनको cover करते हैं प्लस various magazines जैसे कि EPW down to earth के भी articles को discuss करते हैं In short guys, अगर आपने इस lecture को पूरा end तक देखा तो आपको किसी भी source से current affairs को prepare करने की आवशक्ता नहीं होने वाली है आप में से जो भी student civil services examination की तयारी कर रहे हैं तो आपके लिए mandatory है इस lecture को end तक देखना prelims और mains दोनों point of view से हम लोग news को cover करते हैं English, Hindi दोनों में news cover की जाती है जिस प्रकार से civil services में हम लोग को GS paper 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है तो यहाँ पर उसी के according हम लोग news को भी cover करते हैं तो guys आज paper 1 से related कोई topic नहीं आया है तो हम लोग direct paper 2 से related topics को discuss करेंगे then paper 3 के ये कुछ topics हैं जो हम लोग discuss करने वाले हैं and students अगर आप facebook पर हैं तो facebook पर मेरा नाम सर्च करके मुझे follow कर सकते हैं अगर नहीं किया है तो कर लीजेगा और bell icon भी हिट कीजेगा इससे lectures की हर एक notification updates आपको time पर मिल जाएगी अपना एक telegram का channel भी है जहा underscore sir telegram channel का ये user id है इसको अगर आप search करेंगे तो telegram channel आपको मिल जाएगा description पर भी इसकी link दी गई है तो इस channel के अंदर various मैं समय समय पर आपको task देता हूँ जैसे कि कल Sunday था कल मैंने आपको task दिया था कि आपको map की practice करनी है Indian map की practice करनी है कैसे freely Indian map को कैसे बनाओ गया आप तो उसकी practice क्यों ये सब कुछ छोटी छोटी चीज़ों होती है तो आप जब इस channel पर आएंगे तो आपको एक discussion group भी मिलेगा उस discussion group के अंदर काफी सारे students है जो की various questions, doubts वगरा जो होते है वो raise करते हैं और आपस में doubt solve करते हैं काफी सारे students अपना answer भी post करते हैं जो daily मैं last में होवक देता हूँ उसका answer post करते हैं यह ऐसी activity होती है, तो एक healthy study environment आपको यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है? तो इसको आप join कर लीजेगा अब चलिए समय ना waste करते हूए फटाक से lecture को शुरू कर लेते हैं पेपर 1 से related तो आज कोई topic नहीं आया है पेपर 2 से related direct topics की दिरफ हम लोग आगे बढ़ रहे है 6th schedule से related आपके सामने एक question है simple सा question है, पहले भी civil services मैं पूछा जा चुका है इस प्रकार का question पटाक से नीचे comment box पर इसका answer दे कर बताओ वीडियो को post करो और आप समय लेकर answer दे सकते हो तो 6th schedule जो है गई 6th schedule के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है actually मैं 5th और 6th schedule ये दोनों schedule ऐसे हम लोग को देखने को मिलते हैं जो की जो tribal areas हैं उनके administration के purpose के लिए बनाए गए थे यानि कि जो जन जाती छेत्र जो हम लोग को देखने को मिलता है तो उनके प्रशाशन के लिए उनके administration purpose के लिए ये बनाए गए थे 5th और 6th schedule जिसमें से 6th schedule के अंदर यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सी states आती है 6th schedule के अंदर जो tribal areas है उसके administration purpose के लिए कौन सी states हम लोग को देखने को मिलती है इसकी एक छोटी सी trick है ट्रिक है ATM, ATM जाकर पैसे निकालते है न तो वह आला ATM ATM और एक और एम लगा लेना आखरी में तो आसाम, त्रिपुरा, मेजुराम, मेगाला है तो तीनचर बार आप ऐसे पढ़ोगे तो आपको ये याद हो जाएगा तो ये सिर्फ चार ही स्टेट्स हैं जहाँ पर सिक्थ शेडियूल जो है छटी अनुसूची लागू होती है तो ये चीज़ आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए अब सिक्थ शेडियूल क्या है इसके बार में चर्चा कर लेते हैं डीटेल में तो देखिए सबसे पहली बार Constituent Assembly के द्वारा 1949 में ये पास हुआ था सिक्थ शेडियूल यहाँ पर Autonomous District Council बनाया गया था किस परपस के लिए कि ये जो Tribal Population जो है यानि कि हाबर जो आदिवासी जाती जो जन जाती हम लोग को देखने को मिलती है और Autonomous District Council जो है गाईज ये एक डिस्टिक को रिप्रेजेंट करती है यानि कि जो स्टेट है उसमें काफी सारी डिस्टिक्स होती है तो ये डिस्टिक को रिप्रेजेंट करती है और ये उन डिस्टिक को represent करती है जिन districts के अंदर tribal population होती है और इनका main काम यह है tribal population को administer करना जो आदिवासी जिंजातिया है जो अबादी है population जो है आदिवासी होगी तो उनको उनके जो rights है उनको protection देना यह इनका major काम होता है autonomous district council का और यह state legislative assembly के अंदर रहकर जो है वो काम करती है यह किसके नीचे काम करती है state legislative assembly जो भी respective state है जो भी चार राजियों की बात करी हमने तो उनकी state legislative assembly के अंदर यह काम करती है autonomous district council के लिए रहे हैं यह आगे की जर्जगरें यह बहुत important चीज है अकसर civil service में आई है governor से related की यहाँ पर जो छटे schedule के तहट governors को कुछ special power दी गई है वो क्या powers है तो वो जान लो आप तो देखिए guys governor को यह इन areas को बढ़ाने के लिए यह घटाने के लिए है निकि इन areas को यह जसी कि यह माल लो कि यह छेतर है ठीक है यह पूरी चीज जो है वो governor कर सकते है उनके पास यह power है राज यपाल के पास यह पूरी power है कि किसी किस छेतर को इस area में travel area में include करना या exclude करना है पूरी powers जो होती है वो governor के हाथ में होती है और governor को कोई separate कानून लाकर जो है यह करने की आवशक्ता नहीं होती है यह simply कर सकते है इस चीज को करने के लिए किसी territory को travel areas की territory जो है उसको बढ़ाने के लिए घंडाने के लिए जो है वो governor को एक अलग से कानून नहीं लाना पड़ता है बिना किसी कानून के यह जो है वो खुद से कर सकते हैं या दोनों हम लोग को इसमें देखने को मिलती है Autonomous District Council में और इवन यह village courts भी बना सकते है यानि कि setup कर सकते है village courts को जहाँ पर tribal से related जो मामले होते है यानि कि कोई भी issue जो tribal से related चलता है जैसी कि court में हम लोग जाते हैं वहाबर मुद्दे चलते हैं तो वैसी ट्राइबल से related मुद्दे को solve करने के लिए टैकल करने के लिए यह village courts जो है वो तयार किये गए हैं, setup किये गए हैं ADC के तोरह है इनके पास power से यह सब कि यह सब चीज कर सकते हैं क्योंकि एक autonomous body हम लोग को देखने को मिलती है और इसके पास यह power हो आप सोच सकते हो यह कितनी powerful body हम लोग को देखने को मिलती है जो tribal people के right है उनको protect करने के purpose के लिए यह किसी भी boundary तक जो है वो जा सकती है but exactly किसी भी नहीं क्योंकि यह हमने पहली बात करी state legislative assembly के अंदर काम करती है इसके लाब आगे की बात करें governor की एक और बात सामने आ रही है governor जो जैसे की कोई state है उस state का high code यानि यह चार states के जो high code होते हैं तो उनको governor specify करते हैं कि case में high court का jurisdiction किस प्रकार का होगा तो यह इतनी बड़ी बात यहाँ पर governor के द्वारा कही गई है इनकी power दी गई है governor को governor specify करेंगे कि कोई भी मुद्दा होता है tribal से related तो उसमें जो jurisdiction होगा किस मुद्दे का कौन से मुद्दे का और किस प्रकार के cases टैकल किये जाएंगे high court के द्वारा यह पूरी चीज specify की जाती है governor के द्वारा और यह council जो होती है entertainment, public health और भी काफी सार है मामले, अभी मैं आपको थोड़ी देर पहले समझाता है कि जब यह code set up कर सकती है तो आप सोची सकते हो, अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि यह सब चीजों को बनाने की, यानि कि इन सब जो matters है उनसे related कानूर बनाने की power तो obviously इसके पास होड़ी होगी, जब यह code set up कर सकती है तो एक huge power के साथ ही body हम लोग को देखने को बलती है अब इसमें यह भी कहा गया है कि जो central और state government जो है उनका role यहाँ पर restrict रहता है बट अगर मैं आप लोग को जैसे लिखा तो यहाँ पर है कि उनका role restrict है बट indirectly control जो होता है वो central का होता है और यहाँ पर आगी सल के आप देखोगी एक जगा लिखा भी हो है मैंने mention किया हो है बट उसका मैं logic अभी आपको समझा जेता हूँ कि central का direct control यहाँ पर कैसे होता है तो उसको handle करने के लिए logic काम करता है और UPSC civil services में conceptual logic वाले questions आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे तो यह चीज़ याद रखना अगर लिखा है कि यहाँ पर जो कानून यानि की travel areas के ओपर maximum control किसका होता है तो actual में तो यहाँ पर restrictions की बात की गई कि इनका role जो है individual role central और state government का वो restricted होता है बट indirect जो role है अगर आजाए कि क्या यहाँ पर central की पास indirect powers है इन जगा पर control करने की तो आपका वो statement होगा correct क्योंकि governor, governor किसका आदमी है center का हम लोग को देखने को होता है समझवारी बात है तो इस प्रकार से आप चीजों को समझो कानून जो है guys यह पास किया रहा सकता है पार्लिमेंट के दौरा, state legislature के दौरा बट कानून पास करने के बाद honorable president और जो governor है बिना उनके approval के यहाँ पर कानून apply नहीं होगा यानि कि अगर वो state legislative assembly या parliament अगर कानून बनाती भी है इन छेतरों के लिए तो वो कानून बनने के बाद जो final जो authority होगी जो की approve करेगी इन कानून को वो governor या honorable president तो यह चीज़ भी आप लोग को clear रखनी है और यह चाहे तो उसको modify भी कर सकते हैं या फिर as it is उनके दोरा बनाये गए जो कानून है उसको approve कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं तो यह तीनों condition चारों condition इस में हम लोग को देखने को दिए यह काफी important topic है अक्सर civil services में आता है schedule tribe schedule caste related topics होते हैं यह जो schedule area है पाच पे और छटा schedule का और question आपके सामने है फड़ाक से video post करो इस question का आँ से नीचे comment box पर लिख कर बताओ question यह पूछ रहा है कि इन चारों options में से कौन जो है एक schedule area की territory जो है वो define करते हैं कि एक area जो होगा या territory जो होगी schedule जो areas होते हैं उसकी तो वो किसके दोरा define किया जाता है यानि कि in general ये question जो पूछने की कोशिश कर रहा है कि कौन व्यक्ति जैसे कि ये एक पूरा state है इस state के अंदर ये area schedule area होगा तो ये कौन decide करेगा जल्दी बताओ honorable president of India ये decide करेंगे अभी आप बलोगे कि sir आपने थोड़ी तर पहले governor बताया था governor हमने बताया थे कि ये area है यहाँ पर travel population होती है इस area को बढ़ा करना या छोड़ा करना या फिर दो areas है उनको एक कर देना उसकी power है governor के पास but honorable president बताते हैं कि ये फलाना छेतर है यानि कि ये state है इस state के अंदर ये area जो होगा वो schedule area होगा ये चीज़ आप थोड़ा सा difference भी यहाँ पर समझो क्यों कि ऐसी tricky चीज़ें अक्सर इन topics में पूछी आती है honorable president of India जो है वो define करते है territory को और ये चीज़ बकाइदा article 244 clause 1 के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी कि honorable president of India जो है वो define करते है कि schedule areas होगे वो कौन से होगे और पाचपे schedule के अंदर 10 states हम लोग को देखने को मिलते है total और article 244 जो है वो deal करता है schedule areas और travel areas से यानि कि schedule and travel areas से deal करने वाला जो article है article 244 है अब एक question आपके दिमाग में घूमेगा कि सर 6th schedule और 5th schedule में क्या difference है तो simple से difference याद रखना कि दोनों ही schedule एक तो tribal के administration purpose के लिए हम लोग को देखने को मिलते है tribal areas को administer करने के purpose के लिए पाचपा schedule जो है guys तो इसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि जितने भी हमारी country में जो schedule areas है उनके administration purpose के लिए है बट 4 राजियों को छोड़ कर और 4 राजियों कौन से है आसाम, मेगाले, त्रिपुरा और मिजुराम और 6th schedule सरिफ इन 4 राजियों पर काम करता है और 6th schedule के पास बहुत जादा extra powers है जैसे कि autonomous district council इसके लाब वहां कि जो लोग है इंडिजीनियस, जो travel population है तो उनको various rights दिये जाते है उनके protection के लिए तो ये जो है चीज़ें कुछ शटे schedule के अंदर हम लोग को देखने को बहुत है तो पाच्वे और शटे schedule में कौन जादा powerful है छटा schedule जादा powerful है तो ये चीज़ आप याद रखना क्योंकि उसके बास extra powers बहुत सारी देखने को बलती है और सबसे बड़ी जो है वो है autonomous district council ये बहुत important है याद रखना और ये ही चीज़ को लेकर पूरा मुद्द चल रहा है कि क्या news है मैं आपको बता हूँ इसलिए पूरा topic मैं detail में explain कर रहा हूँ article 339 जो है हमारे Indian constitution का वो ये कहता है कि union government control कर सकती है schedule areas के administration और schedule tribes जो है उनके welfare के लिए तो ये चीज़ भी देखो आप article 339 में भी वेकाईदा लिखी गई है हाला कि एक जगा हम लोग को देखने को मलता है कि छटे schedule के अंदर हमने बात करी थी कि जो control जो होता है वो restricted होता है right but indirect control छटे schedule के अंदर तो हम लोग को देखने को मिलेगा कि डारेक्टी मलत जो governor के द्वारा central government करवा सकती है हाला कि कहें तो practical sense में logical sense में अगर देखें चीज होगो तो central government आदेश दे सकती है governor को और governor को central government के आदेश के ओपर काम करना पड़ता है क्योंकि आप जानते होगी जो agent बोलते ना governor को कि governor क्या है central government का agent है तो ऐसी बात है अपने पढ़ी भी होगी कई बार तो वोई चीज यहाँ पर इस प्रकार से आपको समझ नहीं है तोड़ी सी और बाकी all over जितने भी schedule area या जो tribal areas जो हम लोग को देखने को मिलते हैं तो उनके जो administration है या उनके welfare के purpose के लिए पूरा जो powers जो होती है, control जो होता है वो union government का हम लोग को देख रहेगा मिलता है understanding the point or not और 10 राजे जो हैं जहाँ पर हम लोग को schedule areas देखने को मिलते हैं आंदरप्रदेश, चतिसगर, गुजरात हिमाचल प्रदेश, जहारखंड, मध्यप्रदेश, महराष्टा, ओडिशा, राजिस्तान, तिलंगाना इन 10 राजियों में से अगर आप किसी state में रहते हैं तो आप मुझे नीचे comment box पर लिख कर बताएगे कि आपके states में कौनसी कौनसी tribal communities हैं यह नीचे लिख कर बताएगा, यह सिर्फ आपके state वाली लिख कर बताएगा और comment में आप दूसरो students के पढ़िएगा, जैसे कि कोई दूसरे student दूसरे states से हैं, तो आपको उनकी states की भी travel population के बार में पता लगएगा, कौनसी-कौनसी travel population है क्योंकि ऐसे भी questions अकसर आते हैं इसके लावा, छटे schedule के अंदर यह चार states है, चार states के अंदर आपको एक task है, आपको जो है वो map अभी, जो मैंने आपको कल task दिया है न, map बनाने का, तो आप वैसा map बनाई है भी फिर से आज उसके बाद आप क्या की दिये इन particular areas को जैसे hills है यह, चाचर hills चाचर hills को आपको आपको हाँ पर mark करना है क्या साम में कहाँ पर, चाचर hills है कार्भी, एंगलॉंग district कहाँ पर है borderland, territorial area district काँ सी है तो color वलर, अगर आपको आपको हो यह वाली चीज तो जरूर करना, यह करना और ऊपर वाला जैसे चाचर hills हो गई और यह borderland territorial area तो इसके बार में भी हमने बात करी थी काफी detail में चमका, मरा और लाई district, यह छोड़ देना, ठीक है, सिर्फ यह वाली चीज करो आप यह hills के नाम, जो है यह hills कहाँ काँ आप लोके रेने, map में उसको pinpoint करो और फिर map को आप शेयर करो, ठीक है, और यह भी करना आप चाचर hills को, ठीक है, और borderland territory area कौन सा है, borderland area बोडोस आपर रहते हैं, याद हमने विवात के वाने पढ़ ला था, border issues के बार में discuss किया था, और अभी यह पूरा मामला, sick schedule का क्यों यूज में चल रहा है क्योंकि अरुनाचल प्रदेश के अंदर हम लोग को कुछ political parties और कुछ community based groups demand करते हैं नजर आ रहे हैं, कि उनको अरुनाचल प्रदेश, पूरा का councils जो है, उनके पास powerful यानि काफी जादा उनके पास power हम लोग को देखने को मिलती हैं, काफी powerful body होती है तो इसलिए इस प्रगार की चीज़े हम लोग को देखने को अरुनाचल प्रदेश आज की rate में पाचफ़ schedule के अंदर आती है अब इस news में हम लोग चर्चा करेंगे एक convention के बारे में जिसका convention number है 182 ये international labor organization जो United Nation का हम लोग को देखने को मिलता है तो उसका ये convention है और exactly 2 convention पर हम लोग focus करेंगे convention number 182 और convention number 138 तो अभी ये पूरा मामला है कि हम पहले में आपको news बतायता हूँ तो Tonga नाम की एक country है Pacific Island नेशन ही हम लोग को देखने को मिलती है Tonga तो आप इसकी location देखो पहले location wise भी चीज़े पूशी आती है ये देखो Tonga Australia से अगर आप देखोगे East की तरफ आपको Tonga दिखाए देगा और North East की तरफ अगर आप देखोगे यहाँ पर ये इससे New Zealand से तो आपको जो है ये country Island country जो है वो देखने को बलेगी Tonga ठीक है तो ये Island country है ये आखरी country बन गई है जिसने rectify कर दिया है convention number 182 को ये basically ILO International Labour Organization का जो convention है 182 उसको sign करने वाली और उसको लागू करने वाली ये आखरी country हम लोग को दिया था अब ये आखरी country हम लोग को देखने को मिल रही है जिसने लागू कर दिया और 182 किससे related है ये बच्चों को जो worst form होती है child labor की including slavery, prostitution and trafficking जो child labor के जो worst form होती है जिसे human trafficking होती है जिसमें बच्चों को जो है वो मेरे खाल से rocky handsome करके तो वो movie जो है कभी समय मिले तो देखना वो भी इसी के उपर based है कि छोड़े बच्चों किटनैप कर लिए आता है उनको जो है वो अगर लड़का है तो उससे भीग वगरा मंगवाई जाती है फिर बच्ची बड़ी हो जाती थे उनको prostitution के business में जो है वो ठकेल दिया जाता है और या फिर जो है वो उनके organs वगरा तक निकाल दिया जाता है तो यह सब चीजे है कुछ जो की worst form होता है child labor का इन सब चीजों को protect करने को लेकर एक convention number 182 था और इस convention को अभी तक सिर्फ Tonga ने sign नहीं किया था और अब इसने sign कर दे तो हमने दो चीज़ देखी एक Tonga के बारे में देखी और एक convention 182 क्या कहता है थोड़ी सी detail में हम लोग बात करेंगे दोनों ही convention के बारे में तो पहले convention 138 की बात करते हैं फिर 182 जो बने आपको समझा होतना ही है बढ़ फिर भी एक बार theory जो है उसकी हम लोग देख लेंगे तो convention number 138 क्या होता है convention number 138 minimum age से related है कि एक country अगर जो convention number 138 को sign करती है ILO case convention को तो उस country को ये define करना पड़ेगा कि उस country के अंदर काम करने की या employment की minimum उम्र जो है वो कितनी होनी चाहिए यानि कि एक बच्चा जो है यानि कि अगर काम करने के लिए ready हो रहा है तो उस बच्चे की उम्र जो होनी चाहिए वो minimum कितनी होनी चाहिए और वो country जिसने convention number 138 को rectify किया है लागू किया अपनी country के अंदर उसको ये भी कुछ policies बनानी पड़ेगी यानि कुछ national policy बनानी पड़ेगी जिससे की child labor को खतम किया जाए बैन किया जाए तो ये दो चीजें बोलती है convention 138 आये लोग की international labor organization की जो की United Nation का हम लोग को देखने को और जो national policies जो create की जाएंगी जो भी country जिसने rectify किया है इस particular convention को 138 को तो वो कौनसी होंगी policies तो उसके बार में भी बताया हुआ है recommendation दिया हुआ है recommendation number 146 कहता है कि poverty को खतम करने के लिए गरीबी को खतम करने के लिए policy बनाओ ये कहता है कि जो भी country इस particular convention 138 को rectify करती है तो वहा पर उनको ऐसी policies बनानी पड़ेगी जिससे की adults को एक बहतर decent job जो है वो मिल सके वहाँ पर parents जो है वो अपने बच्चों को child labor पे ना ढखे लें वहाँ पर free और compulsory education होना चाहिए अब देखो सरकार जो अपनी policies बनाती है उस policies के various objective होता है जैसे कि सरकार free और compulsory education provide करा रही है त तो उसका answer जो होगा जब तक वो broadly अगर नहीं सोचेंगे तो उनका answer जो होगा वो limited हो जाए कैसे होगा वो सोचेंगे कि literacy को improve करना है जैसे कि आगे चलके बच्चे जो है वो उनको अच्छी job मिले decent job मिले और country की economic growth हो तो ये तो एक parameter है बट दूसरे dimensions भी तो आपको देखने है कि भाई आओ यहाँ पर और अभी इसके साथ आपर add कर सकते हो midday meal को भी जो midday meal scheme है वो इसलिए भी लाए गई कि parents को चिंता ना हो कि अपने बच्चों के खाने पीनेगी कि school में उनको खाना मिल जाएगा at least पढ़ाई के लिए नहीं तो parent अपने बच्चों को खाने के लि ऐसी इस approach में आपको अपकी तयारी करनी है आगे की बात करें यहाँ पर vocational training का provision भी रखा जाए तो यह चीज कहती है यह recommendation दिये है कि ऐसी policy बननी है इसके लावा birth registration का system होना चाहिए appropriate facilities जो है वो देनी चाहिए किस purpose के लिए कि children और adolescent जो है तो उनको protect किया जाए jobs वगरा से कि उनको job में ना रखे लें तो यह सब चीजें जो है वो कहता है इसका convention 138 तो 138 convention जो है वो इसका इससे रलेट अब 182 की बात करेंगे हम लोग convention number 182 की तो यह सभी members ने इसको rectify कर दिया है तो इसमें हम लोग को यह देखने को मिलता है कि immediate actions लिए जाए time bound तरीके से और effective तरीक भी दी हुई है कि hazardous work क्या होता है जैसे कि बच्चों को physical, psychological या sexual abuse अगर काम में सहना पड़े तो वो worst form है अगर बच्चे underground activity में काम कर रहे हैं कि जमीन के नीचे mines होगरा में underground अगर काम कर रहे हैं या underwater काम कर रहे हैं तो यह सब dangerous होता है और यह worst form कहला है जो की eliminate करने पर focus करत यह convention कि ऐसी activities ऐसे jobs जो है वो eliminate की जाए और जो भी ऐसे job बच्चों को दे रहा है उसके खिलाव भी करवाई की जाए आपको बता होगा पड़ा भी हमने पहले इसके लावा height में काम करना कुछ ऐसी space में काम करना जो की जो space जो है वो dangerous है जैसे कि एक अच्छी height पर है और इस तो ऐसी बच्चे को उसकी age से जो की age है developing age है तो उस age में उसको एक heavy load देना जो कि एक adult के लिए होता है ऐसी चीज़े करवाना तो यह भी जो है यह एक hazardous की work की category में आएगा तो यह सब चीज़ें बताता है convention number 182 ऐसी जगा जहाँ पर temperature जो है वो काफी जादा है और जो जो इससे वेरियस problems हो सकती है और बच्चा एक developing age का होता है और वो तो जल्दी expose होता है इन सब चीजों से फिर भी एक adult जो है वो एक बार जो है वो उतना गंभीर effect नहीं पड़ेगा adult को बच्चा developing age का होता है उसकी body grow कर रही होती तो उस वो एकदम जादा तेजी से जो है वो exposed हो जाए इन सब चीजों के और वो vulnerable होता है बच्चा आप समझते हो इस सब तो basic चीजे है हम लोग को देखने को मिलती है तो यह को चीजे है जो की बताता है convention number 182 और इंडिया के अंदर जो convention लागू किये गए है हमारी country के अंदर वो हम लोग को देखने को मिलता है art core convention ह ILO के जिनको fundamental या फिर human rights convention भी कहा जाता है एक तो forced labor convention बंदूआ मचदूरी तो यह हमारी country के अंदर जो है वो ban है आपको बता होगा forced labor इसके लाबा forced labor convention को ban करना यह वाली चीज़ भी हम लोग को देखने को मिलती है equal remuneration की काम में जो है वो equally जो है वो pay मिलना चाहिए right जंड females को ज़्यादा पैसे दिये जा रहे है female को कम दिये जा रहे है तो यह भी discrimination होता है equal pay के लाबा remuneration के लाबा यह यह भी होता है discrimination ठीक है इसी प्रकार का और भी काफिस्वार होते है जैसे कि एक ही जैसे कि मान के जो कोई particular individual है जैसे कि वो employer है उसकी जाती का ही same देखने को मिल convention जिससे के बार में question भी मैं आप से पूछा है भी और child labor का worst form यह भी इंडिया ने rectify किया तो 138, 182, 100, 111, 105 और 29 तो आप देखो 138, 182 तो जरूर लिखेगा mains के answer में अगर labor से related, employment से related question आता है और इस बार आए गई क्योंकि अभी काफी सारे लोगों की jobs गई हुई है तो य यह logic होता है अभी current में क्या सल रहा है current में हमने देखा कि अभी coronavirus के कारण economy को बहुत गंभीर impact पड़ा है और उसके कारण हम लोगों को देखने को मिल रहा है काफी सारे लोगों की jobs भी कहीं है तो सरकार कोशिश कर रही है कि लोगों को jobs में और काफी कुछ चीजों पर काम क कर रही है तो ऐसे question मनेंगे जब ऐसे question मनेंगे तो आप इसमें international convention जो होते हैं यह सब इसको अगर आप mention कर दो यह दो एक तो फिर चलबे हो जाएंगे answer जो है वो बहतरी लगेगा यह चीज है और कौन से लागू नहीं किया इंडिया ने तो freedom of association and protection of right to organized convention यह लागू नहीं क आते तो क्या होता कि जैसे union leaders बगरा होता है यह आके घटा होंगे यह unnecessary demand करेंगे और employer के साथ जो है वो यह चीज करेंगे जैने कि मोल भाव जो है वो इस प्रकार की चीज करेंगे negotiate करेंगे bargain करेंगे various चीजों को लेकर तो इसलिए इंडिया ने यह सब चीजे लागू नही बड़ उसके जो employee अगर वो एघटा हो गया और employer के अगेंस से लेगा है कि हमें तो जो है यह सब करो हमारे लिए हमारी salary बढ़ाओ और या फिर कुछ हमें various perks जो advantages दो तो इस चीज में क्या होगा कि employer के लिए problem आ जाएगी तो इसी चीजे जो है वो इसलिए सरकार ने बाकी दूसरी चीज है कि labor के अधिकार है अगर उसके खिलाफ किसी प्रकार का discrimination और including wages also कि अगर employer जो है वो देखो एक तो अभी आज की rate में वाली scenario पर भी हम लोग काम कर रहे है universal basic income के ओपर भी काम कर रहे है और minimum wages पे तो आप जानते हैं यह काम हमें देखने को मिलता ही है स तो इसमें आपको अगर आप अपने इस answer को international चीजों से अगर link कर दोगे तो बहुत अच्छा रहेगा तो बस यह चीज आपको थोड़ी समझानी थी and I hopefully कि आपको जो है वो clear हो गया होगा यह पूरी चीज है अब इस news की बात करें तो देखे guys इंडिया ने announce किया है कि यह M off to loan offer कर रही है Maldives को तो यह चीज हम लोग को देखने को लिए किस purpose के लिए लोन है तो यह mega infrastructure project के लिए यह loan या फिर एक साहिता 500 million US dollar की हम लोग को देखने को मिल रही है प्रपोजल क्या रखे गए Air connectivity bubble traveling purpose के लिए आपको याद रहोगा May और June में हमने discuss किया था आप चाहें तो PDF से refer कर सकते हैं May और June की हमने बात करी थी कि यह concept जो है वो Europe से शुरू हुआ था Air bubble का actually traveling के purpose के लिए travel bubble जिसको हम लोग बोलते हैं कि जो एक country से दूसरी country में जो है व travel bubble connectivity जो है वो इसको बोलते है travel bubble connectivity ये air connectivity इस प्रकार की जो है वो मौलदीव के साथ जो है वो हम लोग create करेंगे direct ferry service जो है वो शुरू की जाएगी मौलदीव के लिए और submarine cable जो है वो बिचाई जाएगी telecom connectivity purpose के लिए जैसे कि अभी हमने अंदमान के साथ जो है वो link करी एक submarine cable इसके लावा greater malay connectivity project जो है उसमें सहायता होगी इस particular inpeso से तो इसके थुरू माले की जो तीन neighboring islands है विंगिली, तीला फूशी और गुल ही फाहू तो देखो कभी-कभी ऐसे भी question आया थे कि ये फलाना island जो है वो किस छेत रखा है तो मौलदीव का ये तीनों island के नाम थोड़ गुल ही फल हूँ तो यहाँ पर port बनाये जाएगा इसके लावा airport redevelop किया जाएगा honey madhu में और hospital और cricket stadium जो है वो बनाये जाएंगे हुल हू माले में तो यह कुछ islands के नाम है कभी-कभी ऐसे direct question आया थे और already India जो है वो काफी सारे project में सहायता कर रही है total 34 island के अंदर सहायता कर रही है कि महाँ पर various water और sea wage project जो है जिसमें included है तो ऐसी assistance जो है वो already provide करा रही है और अभी जो है इन सब चीजों में भी और infrastructure assistance जो देखने को मिल रहा है यानि कि सहायता दे रही है इंडिया 100 million US dollar की Maldives को और 400 million US dollar का एक line of credit है अब line of credit क्या होता है line of credit यह grant नहीं होता है grant यानिकि एक सहायता जिसमें आपने जो है वो offer कर दिया जैसे कि एक donation आप मानलो इसको ठीक एक donation कर दिया हमने और दूसरा line of credit क्या होत soft loan यह कम rate of interest में दिया जाता है developing countries को और इसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि इसकी 75% value जो होती है यह इंडिया Maldives को देगी 75% goods and services में यानिकि जैसे कि वहाँ पर आप simple दरीके समझना इस चीज़ को वहाँ पर road बनाया जा रहा है तो road बनाने के लिए जो भी चीजों की goods वगेरा जो हो offer कर देगी इंडिया तो इससे इंडिया का भी फायदा क्या होगा इंडिया का export जो है वससे बढ़ेगा और हमारे जो targets हम लोग को export से related देखने को मिलते हैं तो वो भी जो हो अचीव होंगे fulfill हम लोग को देखने को मिलेंगे तो यह एक बड़िया चीज है ज उसके बारे में एक जनरल जानकारी जो हो आप लोग को होनी चाहिए ठीक है क्योंकि इससे related question आ सकता और जो मैंने islands के भी आपको नाम बता है तो वो तो definitely आपको पता होने चाहिए ठीक है तो यह था पूरा overall topic इससे related अब next topic की बात करें तो simple सी चीज आपको याद रखने है इंडिया और ऑस्टेलिया मिलकर आज की rate में cyber security को पर काम कर रहे हैं इन्होंने exchange किये हैं various अपने experiences share किये हैं एक दूसरे के साथ cyber security के लिए और यहाँ पर बात चीज जो हुई हो 5G network के ओपर भी हम लोग को देखने को मिली तो simple याद रखना इंडिया और ऑस्टेलिया से related अगर कोई question आता है international relations perspective से तो cyber security का भी एक point जो है वो आपको यहाँ पर add करना है ठीक है तो यह चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिली ती है यह वाला topic जो है वो आप लोग के लिए बहुत जादा important है एक historic deal जो है वो अभी conclude हुई है और इस्राइल और UAE के बीच में आ आएगा समन में आजाएगा कि इस्राइल और UAE जो है वो कितने बड़े दुश्मन हुआ करते है यह gap जो था उनके relationship में वो कितना बड़ा था गाई जो अरब countries है जिसमें UAE आती है United Arab Emirates तो यह जो अरब country है यह बोलती थी कि मैं अरब countries तो अभी भी बोलती है उनमें UAE आत था एक country दूसरी country के existence को ही मानती नहीं थी बिलीव ही नहीं करती थी कि वो कोई country जो है वो exist होती है उसके पीछे की वज़ा क्या है उसके पीछे की इन दोनों के बीच में दुश्मनी दुश्मनी किस चीज को लेकर हुई Palestine अब आप देखोगे इस map में मैं आपको दिखा द च्यासी परसेंट जो population है वो अरब है सुनी population हम लोग को देखने को मिलती है पलेस्टीन के अदर तो आपको सुन में आ रहा है कि ये जो है वो शिया और सुनी वाला जो मुद्धा पूरा Middle East में हम लोग को देखने को मिलता है ये वो ही मुद्धा है पूरा जिसको लेकर पूर्ट करती थी तो पैलेस्टीन के अंदर पॉबलेशन काई की है सुनी है यानि कि पैलेस्टीन एक अरब कंट्री हम लोग को देखने को मिलती थी और UAE उसके अंदर भी सुनी पॉबलेशन हम लोग को देखने को मिलती है और इसराइल के अगर बात करें इसराइल के अं 1947 का और 1948 में इसराइल ने गोशित कर दिया था कि वो एक जो है वो अलग country है तो देखो यह इसराइल की territory आज की देखने को मल रही है आपको यह इसराइल जो है यहाँ पर देखो इस map में देखो आप यह साउधी आ रहा है आपको दिखाई दे रहा है यह था Jews, Jews का settlement था Jews जो होते हैं न Jew तो यह उनका settlement था अब इन लोगों ने क्या किया है इन लोगों ने two nation थी हो रही के उपर based एक अपनी अलग जो है वो nation अपना अलग जो है वो country create कर दी establish कर दी और 1948 में और उसके बाद आप देखोगे धीरे धीरे करके युद होना शुरू हुए और क्योंकि यहाँ पर problem क्या थी यह Islamic country हम लोग को देखने को मिलती है Palestine और एक उसी territory के अंदर एक दूसरी country ने जो है वो अपनी अपना hold जो है वो establish कर दी यानि कि अपनी खुद की territory जो है वो country के तोर पर declare कर दी और इसी को लेकर जो है वो चिड़ा Palestine अब Palestine चिड़ा इसने जो है वो लड़ाई-लड़ी Israel के साथ और इसके आस-पास की जितनी भी country आप देख सकते हैं पूरी की पूरी country जो है वो Islamic country आपको दिखाई दे रही है इस map में आप देखो कि यहाँ पर यह जो है वो सुनी पॉपलेशन वाली country हम लोग को Middle East में देखने को बल रही है यह जो जैसे Saudi Arab सुनी पॉपलेशन यहाँ पर आप देखो और यह वाली जो देखने को मिलेगी यहाँ पर यह शिया वाली पॉपलेशन वाली country है यहाँ यहाँ पर कम जो है वो सुनी देखने को बल रही है अब प्रॉब्लम क्या आई जैसे ही एक मिलब जो Jews ने अपने आपको independent declare कर दिया वैसे ही इनों ने बोला कि अच्छा है हमारे साथ यूत लड़ना चाहता है सभी की सभी country ने इसराइल को घेर कर attack किया मारने की कोशिश करी बढ़ आप जानते हो इसराइल इतनी powerful country है आज की date में भी उसकी intelligence agency का नाम चलता है मोसाद उसकी intelligence agency है जहाँ पर भी जाती है ऐसा आक्रमल करती है कि हालत खराब कर देती है और पूरी जिसी जितनी भी countries all over the world सब डरती है मोसाद के attack से क्योंकि इसका attack बहुत खतरनाग होता है और मोसाद ने six days war का जाता है six days war मात्र छे दिन में सभी country को सबक सिखा दिये था सब के मूँपे तमाचे मारे थे सब की हालत खराब कर दियो आप उसका परिनाम आज देख सकते हो यह पूरी territory जो थी वो पैलेस्टीन की हुआ करती थी यह green color का आज की rate में देखो कि जो territory पहले 1947 में हुआ करती थी इसराइल की वो territory उतने ही यानि कि उतना ही area आज की rate में पैलेस्टीन के पास बच गया है तो सोच सकते हो आपकी इसराइल का क्या आकडवन रहा है और इसराइल कैसे उठकर यहाँ पर आई तो इसलिए तो कहते हैं इसराइल को सबसे powerful country इसके आसपस जितनी भी आप देख रहे हो सबके सब इसके opposite थे बट इसने सभी के सभी countries की band बजा दी और हालत कराब कर दी सभी countries क्यों राज एक independent country की तरह और powerful country की तरह उभर के आ रही है हम इसराइल के साथ काफी सारी जो weapons जो है वो import कराते हैं काफी सारे weapons इसराइल हमें जो है वो provide कराते हैं और technology के वामले भी इसराइल काफी fast है काफी super advanced है चोटी सी country जिसने band बजा दी आसपस की सभी country को राज एक powerful country के तोर पर उभर कर आई है और अभी जो दोस्ती हुई है वो Saudi Arab और इसराइल की हम लोग को देखने को में ली है और इस agreement को जो है वो नाम दिया गया है Abraham Agreement Abraham Accord तो ये चीज़ आप याद रखना कभी कभी direct आ सकता है Abraham Accords Abraham समझाता क्या है तो ये दोनों countries के बीचे जो agreement हुआ है जो की USA के दोरा कराए गया है तो इसको trilateral agreement के नाम से भी जाना जा रहा है और USA तो इतना खुश हो गया था क्योंकि ये ही है civil servant वाले concept यानि कि जो आप civil services की आगे चलके आप तयारी करोगे न्यूस में जो आएगा वो तो एक limited चीज़ रहेंगी बढ़ आपको अंदर की चीज़ जाननी है कि ये exactly क्या हुआ अभी exactly आपको कैसे पता लगेगा ये इरान को ध्यान में रखते हो पता लगेगा एक इरान कंट्री है जिसको UAE नहीं पसंद करता है और USA भी इसको पसंद नहीं करता है इरान को और USA और इसराइल के बीच में काफी अच्छे relations आप जानी रहे हो तो ये USA की एक strategy है कि इरान को इस प्रकार से भी सबक सेखाने का इस प्रकार का एक hold यहाँ पर create करना जिस्ते की कल को इरान अगर कुछ करता है तो इरान की ओपर जो है वो इरान को oppose में काफी सारी country USA का साथ ने और USA पर इरान पर जो है वो attack किया जा सके तो इसका एक ये भी dimension आपको समझने की जरुवत है और दूसरी बात इस agreement के तहट जो है अभी देखे कुछ समय पहले हम लोग ने पढ़ा भी था कि इसराइल ने planning करी है कि इसराइल West Bank के कुछ area को capture कर लेगा है West Bank का जो area है वो Palestine के control में है उसको ये capture कर लेगा इसकी इसने ओफिशियल घोशना कर दी थी जब हम लोग ने इस topic को भी पढ़ा था पर अभी इस देखाए कि अपनी इस planning को suspend कर रहा है end नहीं कर रहा है point to be noted, end नहीं कर रहा है suspend कर रहा है कि कुछ समय के बाद जो है वो फिर से plan कर सकता है इस चीज़ को लेकर और map में भी ऐसी चीज़ आती है तो ये उपर वाला जो area है ये कौन सा area है जल्दी बताओ, Golan Heights ये वाला जो area है ये West Bank का area ये वाला जो area है ये Gaza Strip का ये Palestine के control में, उपर वाला नहीं, ये वाला और ये वाला agreement जो है वो कर दिया था 1979 और 1994 में, अब इसने जो है वो UAE के साथ भी कर दिया है और मैंने आपको बढ़ाय था कि UAE जो है और दूसरे जो Arab nation ये एक time पर recognize नहीं करते थे Israel को, बढ़ आज की rate में UAE आ गई है तो शायद दूसरे Arab nations भी जो है वो Israel को support करेंगे और वो basically international एक मामला है वो पूरा Iran के साथ जो है वो relationship इस प्रकारी से बोलते हैं कि अगर आपका दुश्मन सामने वाला है तो एक particular party ये दोनों आपस में दुश्मन है ठीक है और इसका दुश्मन भी ये होगा यानि ये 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 भी दुश्मन है इसका ये भी दुश्मन है इसका तो इन दोनों के बीच में क्या होगी friendship relation होगी तो इसके बार में भी आपको थोड़ा सा एक idea होना चीए ऐसी approach भी जो है वो diplomacy में बहुत काम करती है तो जो civil servant के लिए काफी ज़धा important है और इसको लेकर इरान जो है वो चिड़ा हुआ है इरान बोल रहे कि नहीं यार ये तो घलत हो गया ये चीज जो है वो गड़बल हो सकती है पैलेस्टीन को इस पर भारी मार पढ़ सकती है वो तो बोलेगा क्योंकि उसको सौन में आ रहा है क्यार ये दो country अगर एक हो रही है तो कल को जो है वो यहाँ पर जो regional power जो इरान का जो रोल हम लोग को देखने को मिलता है तो वो पूरा को पूरा band हो जाएगा इस चीज के बाद क्योंकि अब पूरी चीज जो है वो अब देखेंगा आगे चलके आपको इस प्रकार की भी नियूस मिलेंगी कि कुछ ना कुछ आगे चलके आप देखें ना कुछ महीनों के अंदर इरान कि जो है वो इस से लिंक होगा और इरान जो है वो चपेट में आएगा क्योंकि अभी इरान ने क्या बोला है कुछ महीनों पहले कि मैं 2015 की जो इरान न्यूक्लियर डील थी उसको नहीं मानूँगा अब USA को चाहिए था कि आसपास की कंट्री का और गहरा सपोर्ट अब इसराइल USA आनता है और USA ने इसराइल के साथ रिलेशन क्यों बना है पूरी चीज डिप्लोमाटिक होती है एक टाइम था कुछ साल पहले अगर आप हिस्टी पढ़के देखोगे USA रिकोगनाईस करता था पैलेस्टीन की जेरुसलाम है वो कैपिटल पैलेस्टीन की है आजकी रिड में USA रिकोगनाईस कर रहा है इसराइल की कैपिटल जीरुसलाम है यह क्यों हुआ दर रीजन बिइंग इस इंटरेस्ट पूरा खेल इंटरेस्ट का है इंटरनाशनल रिलेशन में कोई परमनेंट दोस्त या कोई परमनेंट दुश्मन नहीं होता जो कैसे operate करोगे और examination में आपको क्या approach डालनी है क्या approach लिखनी है वो मैं हाँ पर आपकी clear करता हूं मैंने आपको अक्सर बोला है मेरा काम नहीं है पढ़ानेगा मेरा काम सिर्फ यह बतानेगा है कि किस प्रकार से आपको approach अपनी adjust करनी है जिसे की exam निकले क्योंकि पढ़ तो या 3 months, news आएगी मैं आपको बताऊंगो अभी पहले भी मैंने इसे बोला मुझे बच्चों ने काफी बार पहले कोरोना वाइरस के समय पर oppose किया था जब मैंने बोला था कि अभी देखना एक्स्टेंड होगा कोरोना वाइरस के जो यह lockdown है तो बच्चों ने मुझे क्योंकि यह सब जो approaches होती है वो आपको four vision अपना ऐसा create करना है कि आने वाले दो-तीन महिने में क्या होगा उसकी जानकरी आप पहले से analyze कर लो civil servant क्या होता यही तो होता है कि आने वाली जो चीजें है उसके बारे में वो पहले से planning करता है तो वो चीज आपकी answer में reflect होनी चीए भली ना हो but you should prepare तो आप इसका historical dimension religion के साथ शिया सुन्नी के साथ वो link करेंगे जब भी भी answer लिखेंगे और यह बताते होए बकायदा world map बनाते हो यह diagram create करते हो अगर आप possible हो world map बनाना अपके लिए इस प्रकार सा या फिर अगर नहीं भी तो इस प्रकार से आप बना सकते हो कि आपस की जो countries नाम लिख सकते हो कि यहाँ पर जो है वो हम लोग को देखने को बलता है कि सुन्नी dominated countries है और अगर हम लोग बात करें इरान का तो इरान का interest जो है वो इस जगा पर इसराइल के साथ हम लोग को देखने को मिलता था अब वो interest को जो है वो break कर दिया है main चीज यही थी USA की एरान और इसराइल के जो interest है वो किसी तरीके से break और इस particular area पर main जो control आए वो USA का आजाए और possible यही हुआ क्योंकि USA ने यह relationship जो है वो दोनों के बीच में create कर दिया है कुछ समय से USA की बात UAE के साथ भी चल रही थी और इसराइल के साथ भी चल रही थी औ अब यह sort out हो गया और सबसे जादा खुश जो है वो इसमें USA क्योंकि USA का main objective था इरान को जो है वो capture करना जो कि इसके थूरू हम लोग को देखने को बल रहा है अब इस topic पर दुबारा से आगे continue करते हैं तो यहले चीज तो मैं आपको गदा दी कि इनके बीच में पहले के सम आया वो आप समझो यानि कि यह पूरा dispute जो है वो किस प्रकार से हम लोग को देखने को मिला और कौन कहा का पर कितना रहता था तो वो वाला मैंने मैं आपको दिखाई दी आपको पता था कि Jews की territory कौन सी थी और Palestine पूरा था फिर Palestine आकर इस area पर आकर जो है वो समेट गया आज गोशित कर दी तब युद हुआ अब जब युद हुआ तो उस समय West Bank को Jordan ने capture कर लिया West Bank की ओपर पूरा control जो है वो Jordan का हो गया बट 1967 में 6 days का war हुआ था मातर 6 दिन में हालत खराब कर दी इसराइल ने Egypt, Syria और Jordan की combined forces की सब को defeat किया सब को तमाचे मारे और इसराइल ने West Bank को ने control ने ले लिया बट क्या था guys यहाँ पर already काफी सारे settlement थे आप तो जैसे कि यह वाला area इस area पर जो लोग रह रहे हैं यह area ने इसराइल ने claim कर दिया कि यह area जो है वो इसराइल का है ठीक है बट यहाँ पर जो लोग already रह रहे हैं वो तो अपना settlement change नहीं करेंगे वो तो रहे हैं तो यहाँ पर मात्र 4 लाग Israeli settlers हैं और 26 लाग के आसपस यहाँ पर Palestinians हैं और जो claim करते हैं कि यह जो area है वो illegally इसराइल ने capture किया है उनसे और क्योंकि देखो यह जो map है यह क्या कहता है कि यह वाला area है यहाँ पर Palestine रह रहे हैं और यह वाला area जो है इस area पर capture कर लिया ह इसराइल ने कि यह इसराइल की territory है पर Palestine बोलते हैं कि illegally इसराइल ने इस पर capture किया है और यह territory Palestinians किया है अब युद कहाँ पर होता है तो आप खुद ही देख सकते हो अब देखो आप से यहाँ पर क्या question बनेगा अब उस चीज़ को समनना है आप से question यह बनेगा कि comment करो कि जो यह agreement हुआ UAE अरब country और किसके बीच में? इसराइल के बीच में और हमने क्या देखा था? कहानी शुडू ही यही से हुई थी कि अरब और इसराइल के बीच में युद हुआ था तो UAE और यानि कि एक अरब country एक powerful अरब country और इसराइल के बीच में जो agreement हुआ तो क्या इस से Palestine और इसराइल का मुद्दा सुलच सकता है तो आप पहले तो पूरी चीज यह explain करोगे जो मैंने भी आपको बताई किस प्रकार से explain करेंगे उसके बाद आप conclusion में लिखोगे कि quite possible नहीं हो सकता वो नहीं इसलिए नहीं हो सकता उसके पीछे का logical point आप दो वो यह दो कि यहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं वो मातर 4 लाख इसराइली सेटलर्स हैं इस एरिया पर जिस एरिया पर West Bank का यह एरिया यहाँ पर सिर्फ 4 लाख आपको दिखाई देंगे कि इसराइली सेटलर्स हैं और 26 लाख से जादा आपको Palestine सेटलर्स देखने को मिलेंगे जो आज की rate में यहाँ पर रहते हैं जो की कहते हैं कि illegally इसराइल ने पैलेस्टीन पर जो है वो कबजा किया और यह चाहते हैं कि future में यह territory जो है वो उनकी बन जाए यानिकि पैलेस्टीन का hold इस एरिया पर आ जाए तो जब इस प्रकार के regional crisis वहाँ पर होंगे इस प्रकार की सोच ideology वहाँ लोगों की बीच में रहेगी तो फिर कहां से मुद्दा solve होगा solve होने की possibility तो है नहीं और फिर इसराइल ने जब control किया था इस जमीन पर 1967 पे तो यहाँ पर allow किया गया कि Jewish भी हाँ पर रहेंगे और Palestine भी जो है वो यहाँ पर रहेंगे but problem यह यह अब majority और minority का issue है और majority हमेशा जब जो है वो दुखी होंगे और आप जानते हो कि जो पूरा area है total जो इसराइल की territory उस पर control किसका है उसका control इसराइल का है और West Bank पर रह रहें है इसराइली जो की minority में है और उनके ओपर अगर कोई problem आती है तो जो पूरा इसराइल है वो attack करेगा Palestine के ओपर और West Bank के ओपर जो जाधा Palestine है तो वो attack करेंगे उस particular minority पर आने की वहाँ पर जो West Bank पर जो लोग करे रहें उन पर तो इससे कभी भी problem जो है वो sort out नहीं हो पाएगी तो ये issue जो है वो चलेगा इसको अगर tackle करना है तो एक formal agreement होना चाहिए वहाँ पर सभी जो है वो इस चीज़ पर agree करें और या तो फिर वहाँ से जो है इसराइली जो है उनको हटा देना चाहिए और एक complete territory जो है वो Palestine को दे देनी चाहिए पूरी तरह से तब ही जाकर मुद्दा जो है वो sort out होगा तो इस प्रकार की चीज जो है इस प्रकार की approach जो है वो आपकी answers में जो होनी चाहिए तो ये था इस platform हम लोग को देखने को मिल रहा है हाला कि इस topic के वर मैं हलकी फुल की अपने चर्चा करी थी कल के test में and मैं students आप सभी लोग को बता दूंगा इस कि आप लोग जो है test को दे नहीं रहे है regularly जितना आप ये regular basis पर जो daily current affairs देख रहे हो उतने बच्चे जो है वो test नहीं दे पाई जाती है test जो होता है उसको आप test की तरह मतलो कि पिछले हफते की उसमें news cover होगी नहीं अब वो चीज़े चेंज हो गई है अब test के अंदर आपको और भी कुछ extra information बिलती है और अगर आप regularly चीज़ों को follow करोगे तब ही जाकर मैं नीचे एक पट्टी चलती होगी आप मैं आपको guarantee देता हूँ कि आपको 100% जो है वो आपको success मिलेगी वो इसलिए कहता हूँ मैं क्योंकि यहाँ पर जो अपन चीज़े cover करते हैं यह syllabus जो है civil services का उसकी according cover करते हैं और यह पूरे दिन की process है regular process है और आपको सिर्फ regularly एक घंटा या जाय साथ सवा घंटा देना है maximum और minimum तो कभी-कभी 30 minutes 20 minutes भी हो जाएगा अगर कम news आएगी तो यह कम conceptual news आएगी तो ऐसा हो सकता है बट मैं बस यह ही कह रहा हूँ कि अपने एक घंटे इस current affairs की निकालो that is more than sufficient और रात में एक बर revision कर लो और हफते to हफते previous revision करते चलो उससे आपको पूरी चीज जो है वो smoothly covered ह होगी मुझे बच्चे पूछते हैं कि सर इतना bulky current affairs है कैसे इसको cover करें simple concept है मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसको पढ़ो शाम में PDF स्क्रॉल करो आपके पूरा revision हो जाएगा खटा कट खटा कट पूरे दिन में सिर्फ 1.5 घंटे में आपसे मांग रहा हूँ regularly current affairs के लिए इतने bulky portion के लिए और हफते में last मैंने की Sunday के दिन पूरा पिछले हफते के revision कर लो सिर्फ ये process चलाओ और देखिएगा ये process सिर्फ अगर आप चलाओगे तो आपको success मिलना पक्का है weekly revision, daily और फिर उसके बाद एक एक हर महिने में एक date decide कर लो कि आप पिछले महिने का cover कर लोगे तो आपका क्या होगे तीन बर revision होगे एक सिंगल topic के और तीन बर revision में आपकी temporary memory से permanent memory में आपका फूरा data जो होगा वो shift हो जाएगा यकीन ना है सिर्फ एक हफ़ता करके देखो, सुबह पढ़ो, रात में सोने से पहले revision कर लो और फिर एक हफ़ते के बाद जब आप पूरी चीज दोबारा से recall करोगे, revision करोगे आपको बहुत सारी, सिर्फ आपको ऐसे पन्ने चलाने है जो वो scroll करने वाली PDF होती है मेरी, वो सिर्फ आपको scroll करनी है एक उंगली से, और पूरी चीज देखना आपके आपको के सामने आती है, कि मैंने जो जो चीज़े बताई गई है, वो आप feel करोगे पूरे imagination में, कि हाँ ये बताया था, ये बताया था, और एक-एक word नहीं पढ पढ़ाता हूँ, वो specifically वो ही चीज़ पढ़ाता हूँ, जो examination के लिए important है, चलो anyways, sorry, माफी जाओंगा थोड़ा समयले लिया, क्योंकि बहुत सरे बच्चे पूछ रहे थे कि सर इतना बलकी portion है, थोड़ी strategy बता दो, चलो anyways, आगे की बात करें, transparent taxation, इसको हमने cover किया हुए test मे इसको हम लोग थोड़ा सा detail में पढ़ेंगे, तो एक technology driven system यह हम लोग को देखने को मिलता है, अभी इसके तीन pillars है, faceless assessment, faceless appeals और taxpayer charters, जिन में से दो जो है वह भी शुरू होगा है, एक जो शुरू होगा वो 25 September को होगा, पंडित दीन दियाल उपाध्याय जी की birth anniversary के अफसर तो पहले बात करते हैं faceless assessment के बारे में, तो देखिए guys पूरा computerized system हो गया है, computerized system से फायदा यह होगा, कि कौन taxpayer जो जब उनकी scrutiny होगी, यह निकी जाच होगी, देखो कई सारे जो taxpayers होते हैं, वो क्या करते हैं, जब अपना return file करते हैं, तो उसमें कुछ-कुछ चीजें जो है इसकी पूरी जाच होती है, कि सामने वाले व्यक्ति ने text जो है, वो proper भरा की नी भरा, जितना text उनको देना चाहिए, उनके slap के according वो है की नहीं है, तो इसकी जाच जो करते हैं, वो officials करते हैं, ठीक है, अब यह जो official जो उनकी जाच करेंगी, वो पूरा random process होगी, computerized से decide होग इससे फाइदा क्या? इससे फाइदा यह कि corruption नहीं होगा, threats नहीं होगे, कई बर क्या होता है, जो officials अपनी तरफ से corruption करने के लिए क्ली क्या करते हैं, सामने वाले व्यक्ति को डराते हैं, जैसे कि उसको कुछ पैसा मिल जाए, और कई बर क्या होता है, जो जिसको घोडाला क करना होता है, बो जाता है, official को थोड़ी लालिश देता है, कि मैं आपको इतने दे दूँगा, अब थोड़ा मेरा काम कर दो, इसको okay कर दो, अब ऐसे घोटाले वाली स्तिती पूरी के तरह से खतम हो जाएगी, और taxpayer को किसी चीज़ का डरनी होगा, कि सामने वाले official के पास ज अब सामने वाला व्यक्ति जब डरेगा, तब कई सारे ऐसे officials होते हैं, जिनको अपनी ये भरने से मतलब होता है, जो corruption करने के लिए duty join करते हैं, तो वो क्या करते हैं, सामने वाले को देखा रही डर रहा है, बस उनका business शुरू, तो ये कहानी फिर खड़ाव होती है, और वह दूसरी जगा, कई सारे लोग जो गलत करते हैं, वो official को बहला फुसला के थोड़ा मैंने उनको वो करके कि आपको इतना देदेंगे, ये कर देंगे, कर लो आप थोड़ा, तो इनका काम हो जाता है, अब ये पूरी चीज़े समाप्त, proper तरीके से चीज़े होंगी, कोई corruption न पास जा रही है, और official को नहीं बता कि उसके पास किस की file आ रही है, तो ये पूरा computer system के उपर based ये भैतरी चीज़ आ रही है, faceless assessment, right, इससे corruption reduce होगा, threats reduce होगे, taxpayer को confidence आएगा, और वो system के उपर belief करना शुरू कर देगा, तो ये इसके पीछे का background principle है, right, understanding the points, next faceless appeal की बात करें, जैसे appellate system होता अपना, appellate system हैने कि इसको court से समझा, जैसे district court होती है, high court होती है, honorable supreme court होती है, district court में मामला गया, मामला जो है, उसको challenge किया जा सकता है, high court के पास, high court का judgment है, उसको challenge किया जा सकता है, honorable supreme court के पास, ये वाली चीज़ आप जानते हो, same चीज़ नहीं पर ही है, कि टेक्स ओफिशिल जो है उनके अगेंस अपील की जा सकती है हायर अथोरिटी के पास और ये फेसलेस अपील पर आएगी ये लॉंच की जाएगी 25 सेप्टेंबर को दीन दियाल उपाध्याजी की बर्त अनेवरसरी के अफसर पर तो ये वाली चीज बात में होगी अभी ये दो जो honest taxpayer है उनकी right or duties mentioned है कि honest taxpayer को क्या करना है उनके rights बताए गए है उनकी duties बताए गई है अब यहाँ पर पूरी चीज जो है वो tax पर आकर क्यों काम कर रही है सरकार क्योंकि आज की rate का scenario आप समझो आज की rate में सरकार को चाहिए पैसा क्योंकि economy जो है वो down होती ही आ रही है सरका को देखने को मिलता है तो इसलिए scrutiny वाला क्लॉस जो है वो लेकर आए गया है और उसको strictly conduct किया जाएगा जाच की जाएगी लोगों की और दूसरा इसते क्या होगा कि जो अच्छे taxpayer है कई बार क्या होता है कि taxpayer जो होते हैं वो कई बार जो है इन सब मामलों में आकर फस जाते कि जब उनको scrutiny होती है उनकी या कोई official जो होता है उसका आमना सामना होता है तो इसलिए वो क्या करते हैं वो अपनी कुछ जाज करके ऐसे corrupted officer के पास जाते हैं जो कि उनका काम जो है वो असानी से करते है कि 2-4,000 उपर से दिए 5-4,000 उपर से दिए उसका काम हो जाए तो ऐसी चीज लिंक करो यह लिंक करोगे तब आपको exact conception में आएगा कि इसके आने की क्या वज़ा है क्योंकि answer में और या फिर प्रिलिम्स में भी अगर आता है कई वर ऐसी चीज़े भी logical push भी आती है कि इसके पीछे इसके आने की वज़ा क्या है इन points में से बताओ क्या है तो यह प्रकार से government की responsibility होगी taxpayer के towards पूरी चीज यहाँ पर properly defined की यह यह एक प्रकार का charter है इसके लावर राजे सभा के अंदर जब यह आपने देखा होगा कि इसके बार में honorable prime minister ने अपनी speech दी थी तो उसमें उन्होंने बोला था तीन चीज़ों के बार में जो कि आज की rate में सरकार कर रही है banking the unbank जिन लोग के पास banks नहीं है bank services नहीं उनको banking services offer करना securing the unsecure exactly यह तो इन्सेक्योर होगा अन्सेक्योर बोला तो जो भी insecure लोग है उनको secure करना जैसे कि जो लोग डरते थे उनको उनके अंदर से डर दूर करना government officials का और यह उनको बताने की कोशिश करना कि government officials आपक पता है कि जो कई सारे ऐसे corrupted officer जो बैठते हैं इस exam में और clear करने के बाद जो है फर वो corruption पर चले जाते हैं बट आप जो है आप किसी मकसद को लेकर आगे चल रहे हो कि आपको चीज़े change करनी है आपको लेकर आना है कि यह सब जो corruption at least आपके office में तो ना हो तो धीरे धीरे करक आप जैसे जब officer सामने जाओगे तो corruption जो है वो ना के बराबर होगा इतना तो मैं मानता हूँ अगे की बात करें funding the unfund जिनके पास पैसे की सुवेदा नहीं उनको पैसे की सुवेदा प्रोवाइट कराना इसके लाब अब एक नया इनोंने शुरू कर दिया honoring the honest यानि कि जो honest है उसको सम्मान देना तो यहाँ पर उसी पर focus किया है कि taxpayers जो है उनके अंदर से डर को दूर करना उनको सम्मान देना और यहाँ पर इस code of conductment charter में यह भी चीज़ मेंचनड है कि tax department जो होगा वो उसको strict behavior नहीं रखना है taxpayer के साथ और उनको अपनी best services जो है वो offer करनी है समयरो त तो यह था guys पूरा overall topics related and आपके लिए question है points में आप नीचे comment box पर answer लिखिएगा कि taxpayer हमारे nation building process में कैसे contribute करते हैं तो 4-5 point आप लिख कर दा ही जितने आपको लगे और बाकी दूसरों का answers भी पढ़िएगा कि दूसरे क्या answer करते हैं आप चाहें तो आप नीचे comment box पर लिखने के बाद screenshot अपने group पे डाल दिया करो जिससे की और भी जादा लोग जो है वो देख सकें right अपने discussion group में तो यह इसका Hindi translation है जो मैंने भी आपको पूरा पढ़ाया इसके लाबा recent tax reforms क्या हुआ हमारी country के अंदर तो legal burden को reduce कर दिया पहले जो मामले हुआ करते थे tax system से related तो वो पहले हम ल Supreme Court के अंदर दो करोड तक के मामले को जो है वो आप फाइल कर सकते हो तो इससे क्या हुआ legal burden जो है वो थोड़ा सा reduce हुआ courts के वास दूसरी बात क्या हुई कि जैसे विवाद से विश्वास scheme सामने आई कि court में जाने से पहले court के बाहर ही जो है वो आप पूरे मामले को settle कर ल है और इसमें बेसिकली promote किया जा रहा है कि लोग बाग साथ से टेक्स भरें लोग सभी लोग honest हो कि हमारे टेक्स पेर जो है वो काफी काम है नेक्स जो आपका topic है guys यह डिफेंस मिनिस्टर ने अभी रिसेंटली launch किया है एन आई आई ओ नेवल इनोवेशन एंड इंडिजनाइजेशन और्गनाइजेशन नाम सीजन में आ रहा है कि हमारी कंट्री की जो नेवल फोर्स है उसके जो equipment होते हैं जो पूरी चीजे होती ह और ने इनोवेशन हम लोग लेकर आएं तो उसको लेकर यह organization यह body हम लोग को देखने को मिल रही है इंडिया को defense sector में self-reliant बनाने के लिए आत्म ने भर बनाने के लिए इसके 3-tier होंगे N-tech एक working group और दूसरी T-deck तो यह क्या है N-tech Naval Technology Acceleration Council नाम सीजन में आ रहा है नेवी स इसे related जो भी technologies है उनको accelerate करना इसके दो aspects हम लोग को देखने को मिलेंगे twin aspects है एक है innovation दूसरा indigenization की नए ने जो products है ideas है उसको innovate करो और इंडिया के अंदर ही वो पूरे ideas को तयार करो दूसरा working group working group पूरे project को implement करने पर focus करेगा कि जो पूरे innovations आ रहे है ideas आ रहे है कि हम लोग क इस तरीके से काम करना यह blueprint है तो उस blueprint को actual practically implement करने का काम जो होगा वो इस working group का होगा जो हम लोग को देखने को मिलेगी इसके अंदर हम लोग को एक TDAQ भी देखने को मिल रहे है technology driven acceleration cell इस cell का का काम क्या होगा कि जो भी जैसे कि नहीं नहीं technology और all over the world जो है हम लोग को देखने तो इसका पूरा purpose सर्फ इतना है जिसके बारे में आपको एक idea होना चाहिए बाकी एक draft सामने आया था जिसके बारे में हम लोग ने चर्चा करी थी 6 August 2020 को अपने current affairs by कमलाक्ष चानल पे तो आप क्या कर सकते है 6 August 2020 और मेरा नाम लिख दीजेगा तो सबसे पहले वाला जो वी defense sector में हम लोग को देखने को मिलेगी तो उसको लेकर ये draft था और इसी में इसी चीज़ के बार में discuss किया गया था कि इनोवेशन और इंडिजनाइजेशन ऑर्गनाइजेशन जो है वो established करना existing resources के नहीं कि existing body के अंदर तो ये जो है वो हम लोग को देखने को बल रहा है जो कि जो समुदरी एरिया है वहाँ पर तो ये अभी recently launch हुई है total 5 ही हम लोग को देखने को मिल रही है उसकी चौती सीरीज है इसको design और build किया गया है इंडिया के अंदर ही goa shipyard limited के दवारा simple सी चीज़ बसेए सार्थक से related आपको पता होनी चाहिए next जो अपना topic है इसमें organic farming की बात हो रही है इंडिया के अंदर organic farming पर focus हो रहा है यह देखो अभी क्या हुआ है coronavirus के चलते हमने देखा कि लोग जो है उनके अंदर awareness create हो हुई है लोग आज की rate में सोच रहे है भाई खाना खाये तो healthy खाये क्योंकि लोगों को सब्सक्राइब है जिनकी immunity खराब है उनकी ब बॉडी में डाले है जैसे के दना कि आपका जो सबसे अच्छा दोस्तों होता है आपकी बॉडी होती है अगर आपकी बॉडी खराब होगी तो obvious ही बात है कि कहीं अब पढ़ाई भी कर रहे हो अगर बॉडी में कुछ प्रॉब्लम है तो पढ़ाई करने में concentration नहीं लगेग मैं बहुत बड़ा फूडी हूँ बट मैंने अपने घर पर अपसे खाना शुरू कर दिया बट क्यों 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 कि अल्टी सीधी चीज़े बहुत पसंती बर्गर खाली है पिज़ा खाली है मैंने बीच में आप स्टूरेंट्स लोग से बोला भी था एक आती साल पहले कि मैं resolution लोगा कि मैं S-type का नहीं खाऊंगा बट बहुत मन करता है एकदम देख लो तो एकदम क्या पासता और यह वो मजा जाता है बट अब चीज़े चेंज हो रहे हैं क्योंकि अपन रियलाइस कर रहे हैं कि यह सब चीज़ें वो हमारी body के लिए घराब है और जिसकी immunity अच situation पर आ सकते हैं हमारी जो किसान है हमारी जो consumer है और environment यह सभी को फाइदा होगा किसान जो है गई वो organic farming पर focus करेंगे उनको return अच्छा मिलेगा healthy अगर कोई organic farming पर focus करते हैं तो लोग आज की रेट में healthy खाना बसंद कर रहे हैं किसान बोलेगा कि हमारे पास हमारे जो खेत में जो खेती हुई है तो उसमें किसी भी प्रकार की chemical fertilizer को उपयोग नहीं हुआ है तो उसके खेत से लोग ज़्यादा समान खरीद लेंगे जल्दी बिख जाएगा क्योंकि आज की डेट में ऐसी चीज़ हो रही है दूसरा point consumer की health अच्छी होगी और consumer की health अच्छी है तो अपने कमाएंगे तो ultimately सरकार को पैसा देंगे और यह पूरा economic system चलेगा वही पूरा circle जो हम लोग को देखने का मिलता है जिसमें की spending का circle जो मैंने आपको कई वर पढ़ा है कि economy को अगर चलाना है तो spend करना बहुत जरूरी है और spend लोग जब ही करेंगे जब लोग अच्छा income करेंग को ला सकती तो organic farming India के अंदर organic farming की बात करें तो इंडिया की rank first number पर है number of farmers के मामले में कि organic farmers जो है वो सबसे ज़्यादा हमारी country के अंदर है और 9 नंबर पर है हम लोग area के perspective से कि organic farming में जो area है वो उसकी according हम लोग 9th number पर है पूरी दुनिया पर है सिक्केम पहली state बन गई थी प अरिपुरा और उत्राघंड भी हम लोग को देखने को मिल रही है और traditionally अगर हम लोग बात करें तो North Eastern India जो है वो traditionally organic है क्योंकि वहाँ पर rest of the country के मुकाबले consumption जो है chemicals का fertilizers का वो काफी काम है और tribal और island territories जो है वो भी इसी organic sea में है हम लोग को देखने को मिलती है organic farming वगएर हम पर जादा हम लोग को देखने को मिलती है और major organic exports जो हमारी country से जाते हैं वो फ्लेक्सीड है यानि कि अलसी का बीज आपने अलसी खाई होगी अलसी का बीज इसके लावा सीसम हो गया यानि कि तिल इसके लावा सोयबीन चाय और शदी वाले पौद ही जो होते हैं जो medicinal plants वगएरा होते हैं और चामल और दाले तो ये जादा export होती है organic ये चीज है इसके लावा government के कुछ initiatives जैसे की mission organic value chain development for northeast region इसके लावा परमपरागत कृशी विकास योजना जो की 2015 में लौच की गई थी chemical free farming को encourage करने के purpose के लिए सरकार ने organic farming को boost करने के लिए support करने के लिए initiative लेकर आई थी और ये दोनों ही scheme जो है गाई ये प्रमोड की जारी है participatory guarantee system के अंडर और national program for organic production के अंडर तो ये चीज है और export पर इस पर फाइदा किया जा रहा है कि हमारी country के अंदर जादा से जादा consumption जो हो वो organic farming के तहट produce का हो और हम लोग इस चीज को export भी करने तो ये दोनों ही इसके objectives देखने को मिल रहा है African Swine Fever की बात करें कई बार इस topic को हम लोग discuss कर चुके हैं मेगाले में African Swine Fever काफी तेजी से फैला है 17,000 से जादा सूरों की मृत्यों हो गई है काफी तेजी से फैलने वाली ये बिमारी है African Swine Fever Assam में ये फैल गई है February में Assam के अंदर 17,000 से जादा जो सूर है उनकी मौत हो गई थी और अरुनाचल प्रदेश में मौत के आकड़े जो है वो अभी clear नहीं है और माना जाता है कि चाइना से ये बिमारी जो है वो इंडिया में transmit हुई है तो आज की रेट में ये concern वाली बात क्यों है कि इत्ती बाहरी मातरा में जो सूर मर रहे है उसे नुकसान क्या है तो नुकसान सबसे बड़ा ये है कि हमारी कंट्री के अंदर 8,000 क्रोड रुपे का 8,000 क्रोड रुपीज का loss है क्योंकि Assam की बात करेंगा इस तो Assam के अंदर 7,000,000 recorded farmers हैं जो की इस activity में engaged है और North Eastern India में जादे तर लोग जो है वो सूर का मास खाते हैं पोर्क खाते हैं तो उससे जो है वो ये पूरा नुकसान जो हो जाएगा African Swine Fever की बात करें गईस कि ये exactly बिमारी कैसी है तो कई बार हम लोग इसके बार में detail में discuss कर चुके हैं और लगातार ये topic news में है तो ये थोड़ा से ध्यान रखिएगा इस topic को बहुत तेजी से फैलने वाली ये बिमारी है और hemorrhage fever जो हो जाता है सूरों को और पहली बार ये Africa के अंदर 1920 में detect की गई थी और इसकी mortality rate मृत्यूदर की अगर हम लोग बात करें तो ये close to 100% है यानि कि 10 अगर सूरों को ये बिमारी हुई तो आप कह सकते हो 10 में से 10 मर जाएंगे एकादी बच गया तो गलती से बच गया ये कहानी है इसकी और इस जो hemorrhage fever है इसका को कोई इलाज नहीं है इसमें अगर बचना है इसकी बिमारी को फैलने से बचाना है तो सूरों को मार दिया जाए तो वो ज्यादा जो है वो अच्छा है क्योंकि उससे बिमारी जो है वो दूसरे सूरों में नहीं फैलेगी या फिर सूरों को isolate इतनी ऐसी तरीके से कर दिया है कि वो अपनी rest of the life जो है वो भही पर है क्योंकि वो कुछ समय बाद तो वैसे ही वहाँ पर मर जाएगा तो वो उसका movement ना हो movement रोग जाए सुवरों को एक जगा पर जिससे कि वो naturally मर जाए वो दूसरों को spread ना करे या फिर खुद बाखुद जो है जनरल जानकारी जो होनी चाहिए इसके बारे में हमने already discuss किया हूँ इसके साथ ही साथ हमने hog cholera के बारे में भी discuss किया था मेरे खाल से एप्रिल है में के अगर आप lecture में देखोगे तो आपको यहला topics जो हो मिल जाएंगे next की बात करें 16 अगस्त की lecture में हम लोगों ने इस topic को discuss किया था यानि की 16 अगस्त को कल के दिन आपके पास वो आया था क्या बुदन ट्रेस्ट तब हमने बात करी थी PMRU के बारे में Price Monitoring and Resource Unit के बारे में तो National Pharmaceutical Pricing Authority के अंदर एक Central Sector Scheme आती है जिसको नाम दिया गया है Consumer Awareness Publicity and Price Monitoring इसके दोरा सेट अप किया जा चुका है PMRU 12 राजियों में हमारी कंट्री के ये राज है कैरला, ओडिशा गुजरात, राजिस्थान, हरियाना, नागालेंड, त्रिपोरा, उत्तरप्रदेश पंजाब, आंदरप्रदेश, मिजोराम और जम्मू एन कश्मीर और इनका प्लाइन जो है ये पूरी हमारे कंट्री में, All Over कंट्री पैन इंडिया, जो है वो ये PMRU लेकर आजा है, इसका मेन परपस क्या है इन जनरल में आपको अधायता हूँ, कि drugs दवाई जो है, उसके price को monitor करना, किस चीज के लिए monitor करना, कि दवाई जो है हाई rate में, market में ना बिके है जो manufacturer है दवाई का वो दवाई को जो है वो इस प्रकार से बेचे, उस rate में बेचे जिस rate में manufacturer जो है वो अपना समय से चलती आ रही है और इस समय पे आज की rate में क्योंकि देखो coronavirus के कारण health sector की क्या स्थिति है वो सब के सामने देखने को मिल चुकी है highlight हो गई health sector की स्थिति और आज की rate में अगर इन सब चीजों को हम लोग ने strictly follow नहीं किया क्योंकि हमारे पास तो कबसे है NPP है कितना समय हो गया बट फिर भी आज की rate में भी दवाईयां जो होती है मैं literally आपको बता रहा हूँ जो 78 रुपे की दवाई होती है वो market में 3300 तक की बिग जाती है इतना huge margin 78 रुपे की दवाई और ये मैं retailer price बोल रहा हूँ तो आप सोच सकते हो wholesaler का क्या price होगा और manufacturer का तो फिर जानी लो फिर कितना होगा फिर तो इतना margin होता है दवाईयों पर तो इस चीज को रोकने की आज की rate में बहुत जादा आवशकता है क्योंकि दवाई महेंगी होने के करण हमारे यांके जो consumers है लिटरली उनका घर परिवर बिग जाता है किसी का इलाज कराने में अगर किसी के घर में किसी को कोई गंभीर बिमारी हो गई तो उनका पूरा घर जो है वो train हो जाता है और ये बात सच्चा ही है practical चीज़े है, reality है जो की देखी हुई है मैंने personally खुद मैं तो खुद बोलता हूँ कि मेरे ऐसी अगर मेरे को जो issues है health related मेरे ऐसे issues खुदा ना खासता किसी ऐसे को हो जाए जो सक्षम नहीं है economically तो बैंड बच जाए तो वोई चीज़ मैं बताता हूँ ऐसी जो गंभीर बिमारियां होती है जो काफी सारे लोगों को है जिसमें लाख लाख रुपे जो है वो मान के चलो कि हर 6-8 महिने में 3-4 लाख रुपे का खर्चा है ऐसी बिमारी अगर किसी गरीब को हो जाए तो कोई support नहीं गर और कुछ students बोलेंगे कि सरकार support करती और ऐसा वैसा देखो पता reality में चीज़े बहुत अब भी पीछे है exactly जो चीज दिखाई जाती है जैसे कि coronavirus की case में आप समझ लो कि लोग अपने घर नहीं जा पा रहे थे एक Bollywood के actor ने पूरे इंडिया को दिखा दिया लोगों को घर भेज के जो कि हमारी सरकार नहीं कर पाई जो फस्यों में लोग थे उनको पहुचाने का काम होना चाहिए थे सरकार का एक Bollywood actor ने वो चीज़ करके दिखा दी तो आप reality जो है ground reality आपके आखों के सामने और आप compare कर सकते हो तो ये चीज़े हैं इस चीज़ को जो है वो फुल्फिल करना है और ये आपके answer की approach होनी चाहिए और आपकी personal मैं उमीद करता हूँ कि आगे चलके officer आजब आप बनोगे तो personal आपकी approach ये होगी कि सही direction में चीज़े करें ठीके चौब आए नहीं बेस तो यहाली बात है और आगे की बात करें हम लोग business responsibility report business responsibility report जो है guys ministry of corporate affairs ने release करी है ये report एक committee हम लोग को देखने को मिली थी business responsibility reporting की तो उसकी report सामने आई है business responsibility report क्या है तो देखो नाम सीजन में आ रहा है कि business की कुछ responsibility होनी चाहिए society के लिए कि यहाँ पर बताया जाद है कि कुछ practices जो listed company के दोरा conduct की जाती है सभी के लिए जो उनकी responsibility है क्योंकि आज की rate में हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है कि आज की rate में ये समय एक ऐसा आ गया है जब enterprises काफी तेजी से बढ़ते आ रहे है नहीं नहीं बिसनसेस नहीं enterprises हम लोग को लगातार देखने को मिल रहा है entrepreneurs नए-ने startups लगातार हम लोग को देखने को मिल रहा है तो ये सब जो bodies होती है इनका काम क्या होता है profit making bodies होती है इनको अपने profit करना है या फिर इनके जो investors हैं इनके जो shareholders हैं उनको जो है वो return provide कराना है यहाँ पर कहा गया business responsibility reporting लाकर कि अब सिर्फ काम जो होगा वो business का अपने investors की तरफ या अपने shareholders की तरफ नहीं होगा अब ये सभी की तरफ होगा यानि कि society की तरफ इस environment की तरफ कि जो business आपने establish किया है वो business में आप कमा रहे हो society से public से आप कमा रहे हो तो आपको public को कुछ return करना पड़ेगा यह आपकी responsibility होगी तो ऐसे culture को जो है वो शुरू करने पर विचार किया गया, focus किया गया और internationally ये culture जो है वो develop हुआ और India के अंदर धीरे-धीरे कर गई ये culture जो है अब हम लोग को देखने को मिलने वाला है इंडिया के अंदर इसका कैसा कैसे evolution हुआ तो 2009 की बात करें corporate voluntary guideline आई United Nation की जिसको इंडिया ने लागू किया corporate voluntary guideline voluntary का मतलब क्या होता है आप अपनी मर्जी से जो है ये कुछ चीजे जो है वो follow कर सकते है कुछ आपके लिए responsibility होगी कुछ business के लिए responsibility होगी जिसको आपको follow करना है और ये responsibility किस purpose के लिए कि आपको society को कुछ return करना है यानि कि अगर कोई manufacturing company है उसने अगर profit making के लिए अपने चार products निकाले तो उन चार में से एक product आपका ऐसा होना चाहिए जो की society को return करो आप यानि कि एक ऐसा product जिससे की society का कुछ भला हो रहा है और या फिर environment का कुछ भला हो रहा है ऐसी कुछ चीज आप निकालो आप तीन चीज़ों से कमाल हो बड़ एक चीज आपकी ऐसी होनी चाहिए कि जो आपको society को आपको return करनी है वो आपकी responsibility है तो ऐसी चीज़े लाने पर विचार किया गया था 2009 में और इस चीज़ को जो हम लोग ने इंडिया में ऐसे principles जो है वो create कर दी है जिससे की encourage किया गया कि business जो है वो environment के लिए society के लिए और governance के लिए इन पर जो है वो काम करें और जो वो काम कर रहे हैं उसकी report जो है वो file करें कि आपने क्या काम किया है तो समय समय पर उनसे बोला जाएगा कि आप जैसे income tax return किया जाते है ना वैसे आप ये file भी दो हमें बताओ हमें कि आपने क्या किया है society को क्या return किया है क्योंकि अब एक time आ चुका है कि अब जो है welfare activity अब बहुत होगे आपने profit जितना कमाना दे कमाली है कि बहुत competition है market में बट अब आपको society के लिए return करना है क्योंकि आपने society से कमा है तो इस प्रकार का culture जो है वो all over the world जो है वो आप develop हो रहा है और ये एक अच्छे world की तरफ जो है वो ले कर जाती ये पूरी चीज है कि आप कमाओ भी और दूसरों के लिए भी काम करो तो ये बहुत अच्छी approach है और यहाँ मेंस में भी ज़रूर रूपयोग कीजेगा security and exchange board of India ने बाद में चलके top 100 listed companies जो है उनके लिए ये चीज mandatory कर दी थी कि जितनी भी top 100 listed companies है उनको अपनी business responsibility reports जो है वो file करनी होगी और ये 2012 में किया गया फिर इस 100 को बढ़ा कर 500 कर दी आगया आज की rate में हम लोगो 1000 countries देखने को मिलती है जो listed companies है top 1000 listed companies उनके लिए अभी ये mandatory है कि उनको अपनी business responsibility report जो है वो file करनी पड़ेगी ministry of corporate affairs के पास और national guidelines जो है 2019 में आई और इसी guidelines के तहद हम लोगो देखने को मिला कि top 1000 जो है वो कर दिया गया top 1000 countries sorry top 1000 जो companies है तो उनके लिए जो है ये mandatory हम लोगो देखने को मिल रहा है top 1000 listed companies तो उनके लिए mandatory है कि उनको ये report जो है वो file करनी है ठीक है तो ये अली चीज हम लोगो देखने को मिल रही है और यहाँ पर इसमें recommendation भी कुछ इस प्रकार के लाएगा है कि ये चीज कही गई कि जो unlisted companies वगेरा जो होती है उनके लिए भी specify करो कि उनका जो turnover है या paid up capital जो है वो कितना होना चाहिए यानि कि एक criteria ऐसे set करो कि इसके ऊपर यानि कि एक turnover जो set कि है उसके ऊपर अगर आपका business जा रहा है तो आपके लिए भी फिर ये mandatory है कि आपको business responsibility reporting जो है वो file करनी होगी या report file करनी होगी ठीक है तो ये सब चीज है कुछ इस प्रकार की हम लोग को यह आपर देखने का बली तो उसका एक बस general basic idea आपको होना चाहिए जादा detail में नहीं आना है जितनी चीज मैंने आपको बताईए है वो examination perspective से sufficient है और यह अपना आज का last topic था and I know आज थोड़ा सा जादा stretch हो गया lecture मुझे अज पता नहीं कि जब यह कर रहा था slides वगरा create कर रहा था मुझे लग रहा था कि शादा 20-30 मिनिट में आपन free हो जाएंगे बट फिर क्या हुआ कि काफी सारे ऐसे topics आ गए जिसमें concept मुझे आपके बहुत अच्छे से clear करने ज़रूरी था बड़ा भी रुकिये जाएगा नहीं अगर आप नहीं आए है regular viewers को तो already पता है guys कि मैं आप लोग को इसकी PDF पूरे lecture की PDF जो है minimum 100 रुपीज परमंथ में provide करा दो PDF होने से आपको फायदा यह होता है कि आपको regularly current affairs पर अपने time को waste करने की ज़रोत नहीं है आप सर्फ lecture सुनो रात में revision करो उस बीच आप main sound से writing की practice करो उस बीच यह जो homework दे रहा हूँ वो आप complete करो तो आपका time बचेगा क्योंकि अगर आप hundred notes जो है लगतार बनाते रहोगे regular basis पर आपका time बहुत consume होगा इसलिए मैंने आपको लोगों के लिए minimum 100 rupees rate रखा है एक महिने का पूरे महिने में मातर 100 rupees में minimum 100 rupees में आपको daily lectures की pdf मिलेगी जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ आपको जो screen में देख रहा है इसकी पूरी pdf आपको मिलेगी daily Sunday को current affairs का एक test रात है उसकी pdf भी दूँगा weekly एक compilation में आपको provide करा हूँगा compilation है नहीं की सभी पिछले हफते की पूरी जो pdf होती हो एक single pdf में इसी handouts provide किया जाएगा जिसको आप print out करा सकते है जिसमें पूरा का पूरा जो study material है यानि कि जो writing वाला जो content content है written content ये notes वगरा ये पूरे के पूरे आपको मिल जाएगे जिसको आप print out करा सकते हो maximum 100 pages के होंगे 50-80 page में खताम हो जाएगा वसे दो पूरे महीन हैगा तो ऐसी जीज़ वह आप लोग को ये services में provide करा हूँगा इसका rate minimum 100 rupees पर मंत का है minimum उन students के लिए जो afford नहीं कर सकते हैं और guys अगर आप afford कर सकते हैं तो आप channel को contribute करने के purpose से मुझे support करने के purpose से मेरी मेहनत को देखते हुए आपको जो ठीक लगे वो आप अपना contribution channel के लिए दे सकते हैं और आपके support से मुझे काफी help मिलती है और आप ही के support से ये channel जो है वो पूरा चलता रहता है तो इस channel के इसलिए मैं हमिशा कहता हूँ कि ये channel जो है आप ही का channel है क्योंकि आप इस channel के owners हो राइट तो आप ही के वज़े से ये channel जो है वो चलता रहता है और इसी प्रकार से मैं काम करता रहता हूँ तो आपने channel को subscribe नहीं किया तो कर लिजेगा bell icon पे भी hit कीजेगा अच्छा लगा lecture तो like ज़रूर कीजेगा और आप मुझे facebook पर follow कर सकते और ये अपना telegram का channel है homework की बात कर लें homework कौन से कौन से है आज के तो ये तीन homework से आपके लिए ease of doing business इसकी ये link आपको दे रखिये मैंने तो इससे आप जो हो जाकर cover कर सकते है ease of doing business हाला कि पहले भी हम लोग ने पढ़ा हुआ है यह वाला topic and secondly जिन students ने अल्रड़ी August में enroll कर दिया है तो आप सिर्फ आपको सिर्फ चार महीने की extra यागर आप August वाले paid course में अल्रड़ी है तो आप चार महीने की जो है वह advance पे payment करके यानि कि December तक की payment करके जो है वाप यह वाला offer avail कर सकते है तो ऐसा नहीं किया मैंने कि जिनने अल्रड़ी ले ली उनको भी 500 देना नहीं ऐसा system ही नहीं है मैंने rate सिर्फ students के लिए रखा है क्योंकि मुझे पता है कि एप्रिल में 2020 की PDF को देख लीजेगा इसमें आपको hog cholera भी दिखाई देगा hog cholera ये भी एक बार पढ़ ले ना zero budget natural farming इसको हम लोग ने January में cover किया हुआ है तो इसको आप January की PDF से जो है वह पढ़ सकते है तो यह हो गए गाईज पूरे overall आज के दिन का complete अब हम लोग मिलेंगे कल तब तक लिए bye bye take care have a great day गाईज टाडा